हेलो मित्रों, लर्न स्टॉक मार्केट में BreakoutStock में आज का स्टॉक है IDBI Bank Limited. Stock वो चुनो जो पैसा बना कर दे। तो शुरू करते हैं। स्टॉक का चार्ट जो है एक वीक का लगा रखा है मैंने, ठीक है। स्टॉक क्या कर रहा है, ये रिवर्सल स्टॉक है, BreakoutStock नहीं है, रिवर्सल स्टॉक है। ये रिवर्सल कर रहा है। कहाँ से रिवर्सल कर रहा है मैं आपको दिखाता हूँ। उसमें ट्रेडर लगाऊंगा दो, एक तो मैं और, और बाकी मैं लगाऊंगा आपको पैटर्न, मतलब पैटर्न मतलब इन सेंस एक रेंज दिखाऊंगा जिस तरफ ये जा रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं लगाता हूँ एक सिंपल सी ट्रेड लाइन, ठीक है। ये हो गई सिंपल ट्रेड लाइन। अगर यहाँ से आप देख पाओगे तो इस एरिया से हल्का सा नीचे लूँ मैं तो ये देखो पहले रेजिस्टेंस लिया था इसने इस एरिया पे, ठीक है। अब क्या कर रहा है, यहाँ से इसने कोशिश करी है एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार बाइंग उठाने की। तो तीसरी बारी बाइंग इसने उठाई है। अभी कंफर्मेशन मान भी सकते हैं, नहीं मान सकते हैं, बेस बनाए नहीं बनाए ये बताऊँगा मैं बाद में। पर रिवर्सल यहाँ से ले रहा है, मतलब यहाँ से बाइंग उठा रहा है, यहाँ पे कुछ ना कुछ तो है जो बाइंग उठा रहा है, ठीक है। साथ में अगर मैं आपको इसमें दिखाऊं एक और ट्रेड लाइन लगा के, मतलब दो ट्रेड लाइन और लगाऊंगा इसमें मैं, जिसमें आपको और थोड़ा समझ में आएगा कि रेंज कैसे बन रही है इसकी, ठीक है। तो रेंज कहाँ से बन रही है, एक तो ये दिख रही होगी कि ये ट्रेड लाइन है, ठीक है, ये जा रही है, और साथ में एक और ट्रेड लाइन लगाऊँ इसमें मैं, वो हो गई आपकी ये ट्रेड लाइन, ठीक है। कौन सी हो गई ये ट्रेड लाइन, एक ये ट्रेड लाइन हो गई आपकी। ये दिख रही होगी आपको दो ट्रेड लाइन हो गई आपकी यहाँ से, जो क्या कर रही हैं आपको इस रेंज में दिख रही होंगी, मतलब बेसिकली एक रेंज में चल रहा है मार्केट, ठीक है। मैं दिखा मैं दिखाता हूँ एक मिनट, एक मिनट, ये रेंज कैसी है, ये यहाँ पे आया, ठीक है, अपसाइड गया, फिर इसी के बेस पे इसने सपोर्ट लिया, फिर ऊपर गया, क्योंकि यहाँ पहले से ट्रेड लाइन है और रेजिस्टेंस था, फिर नीचे आ गया, ठीक है, फिर यहाँ सपोर्ट ले लिया और फिर अपसाइड रेजिस्टेंस, फिर इसी एरिया में खेलता रहा, इस एरिया पे खेलता रहा, इस ट्रेड लाइन पे खेलता रहा, सपोर्ट लेता रहा और फिर ऊपर गया, फिर से रेजिस्टेंस, और अब फाइनली ये फिर से आया है रेंज पे, और यहाँ पे अपनी जो रेंज की जो ट्रेड लाइन है, चैनल की ट्रेड लाइन है, उस पे आके फिर से सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा है। अभी कितना कर पाएगा नहीं कर पाएगा, इसको थोड़ा टाइम लगेगा, रुकेगा और उसके बाद डेफिनेटली ये फिर यहाँ से चलेगा। बैंक का स्टॉक है, बैंक में थोड़ा सा भी उठा पटक चल रही है, पर एट the end जैसे ही सब कुछ स्टेबल होगा फिर से बैंक चलना शुरू होंगे, ठीक है। तो यहाँ से अभी खास तो ये है कि अभी स्टॉक जो है चल रहा है, ठीक है, स्टॉक चल रहा है ये। अब अगर मैं यहाँ से आपको दिखाऊं, चलते पहले एक बारी महीने के स्टॉक महीने में देख लेते हैं, नहीं तो मूविंग एवरेज लगा के देखते हैं पहले इसमें, ठीक है, एक दो मूविंग एवरेज लगा लेते हैं ताकि और समझ में आएगा। तो ये मूविंग एवरेज लगी हुई है आपके लिए 200 की, ठीक है, 200 की मूविंग एवरेज लगी हुई है, 100 और 200 की मूविंग एवरेज है। और थोड़ा सा मैं साफ कर देता हूँ एक बारी ताकि समझ में आए।
तो ये जो हंड्रेड की मूविंग एवरेज के आसपास आ गया था सपोर्ट लेने के लिए, ठीक है, ले नहीं अभी तो, मतलब अभी तो नीचे है, तिहत्तर पे है, और जो ट्रेड लाइन लगा रखी है मैंने वो लगा रखी है पिचहत्तर पे, ठीक है, चौहत्तर पचहत्तर के बीच में वो ट्रेड लाइन लगी हुई है। और अगर वैसे बताऊं आपको तो मूविंग एवरेज तिहत्तर पे है, ठीक है। अगर यहाँ से और देखा जाए तो दूर है, ठीक है, मूविंग एवरेज ज़्यादा दूर तो नहीं, कुछ है दूर पर, ज़्यादा बहुत ज़्यादा दूर तो नहीं बोलूँगा, पर कुछ दूर हैगी। और दो सौ की तो बहुत ही ज़्यादा दूर है, वो तो अभी तकरीबन तिरसठ पे है। तो हम लाके देख लेते हैं बीस की और पचास की भी साथ में। तो मूव बन चुका है डाउन साइड का, ठीक है। बीस की और पचास की तो डाउनवर्ड दिखा रही है, ठीक है, बीस और पचास की तो दिखा रही है कि मार्केट में भी इस जो स्टॉक में, ये जो स्टॉक है वीक हो रहा है, ठीक है। मतलब अगर बीस की और पचास की देखोगे, पर ये क्या है कि वीकली स्टॉक है तो इसलिए मैंने हंड्रेड की लगाई थी। बाकी हाँ बीस की और पचास की तो नेगेटिव सेंटीमेंट दिखा रही है, ठीक है। बाकी अभी देखते हैं, बाकी मेरे हिसाब से अगर सपोर्ट ले लेता है यहाँ पे तो डेफिनेटली ये भी चेंज हो जाएगा सिनेरियो, ठीक है। चलते हैं मंथली स्टॉक पे देख लेते हैं, मंथली में भी चार्ट में, मंथली में क्या है, तो मंथली में अगर देखोगे तो ऑल टाइम हाई तो बहुत ऊपर है इसका। एक बार मंथली में देख लेंगे ऑल टाइम हाई क्या है इसका। तो ऑल टाइम हाई है स्टॉक का दो सौ दो रुपये का, मतलब अगर यहाँ से फिर से चलना चल पड़ता है तो फिर से दो सौ दिखा सकता है आने वाले फ्यूचर में, ठीक है, दो सौ भी दिखा सकता है मंथली में, यही है। और ख़ास कुछ है नहीं ज़्यादा, बाकी अपने रेजिस्टेंस से गिरता हुआ आ रहा है। मंथली में अगर देखो रेजिस्टेंस से गिरता हुआ आ रहा है, काफ़ी टाइम से रेजिस्टेंस ले रहा था, फिर से रेजिस्टेंस लिया। अगर ये देखोगे ट्रेड लगाऊँ तो मैं ये देखूँ इस एरिया पे लाऊँ तो आपको दिख जाएगा, ये एरिया है थोड़ा सा, और वहाँ पे रेजिस्टेंस लेके वापस नीचे आ गया, ठीक है। तो ये होगी मंथली की बात। चलते हैं डेली में, डेली में देख लेते हैं एक बारी। डेली में देखोगे अगर तो, तो काम कर रहा है, ठीक है। ये जो ट्रेड लाइन जो मैंने लगाई थी ना, उस पर देखो अच्छे से सपोर्ट ले लेके ले लेके चढ़ रहा है, धीरे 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 चढ़ रहा है और काम कर रहा है, ठीक। और रेजिस्टेंस ले चुका है, इसका भी हाई हाल फिलहाल का जो हाई यहाँ से गिरा है ये एक सौ सात एक सौ आठ का हाई था, वहाँ से गिरता हुआ आ रहा है, ठीक है। रेंज में है, अभी रेंज टूटी नहीं है। अगर मैंने आपको देखी, जैसे आपने देखा उसमें वीकली में रेंज में था, चैनल में था, वो चैनल टूटा नहीं है और अपने एक जो इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है उस पर आ रहा है और वहाँ से रिवर्सल ले रहा है, ठीक है। तो स्टॉक रिवर्सल स्टॉक है, ब्रेकआउट स्टॉक नहीं है। चलते हैं इसे fundamental देख लेते हैं और फिर बात करेंगे इसकी एंट्री, स्टॉप लॉस और टारगेट की।
तो ये है ओवरव्यू, स्टेटमेंट, डिविडेंड्स, अर्निंग्स। तो नेक्स्ट क्वार्टर की अर्निंग जो आएंगी जैन बाईस दो हज़ार पच्चीस में आएंगी, ठीक है। मतलब इस क्वार्टर की आ चुकी है, थर्ड क्वार्टर की आएंगी। रिवेन्यू, तो ये बात हो गई इसके fundamental की। अब चलते हैं इसके देख लेते हैं एंट्री, टारगेट और स्टॉप लॉस, ठीक है। तो चलते हैं वीकली चार्ट दिखाते हैं और उसमें देखते हैं इसके एंट्री क्या होंगी और टारगेट क्या होंगे। अगर ये स्टॉक कहाँ किसके ऊपर सस्टेन करे, अगर ये स्टॉक सस्टेन करे बयासी रुपये, तिरासी रुपये के ऊपर सस्टेन करता है ना, तब इसमें बाइंग बनाना, ठीक है। रिवर्सल तब कंफर्मेशन मान लिया जाएगा कि रिवर्सल है और उसके ऊपर बन बैठ जाए तिरासी रुपये के ऊपर, तो बाइंग अबव एट्टी थ्री, ठीक है। और स्टॉप लॉस जो रहेगा वो रहेगा इसका सेवेंटी फाइव का, ठीक रहेगा, सेवेंटी फाइव का स्टॉप लॉस रहेगा, ठीक है। अगर सेवेंटी फाइव पे आता है तो ये नहीं है कि निकल जाना है, इसमें दोबारा से एवरेज बना लेना, ठीक है। और एवरेज बना के इसे बैठ जाना, मुझे लगता है जैसे ही फिर से पुल बैक आएगा डेफिनेटली चलेगा और आपको शायद ये दो सौ इसका ऑल टाइम हाई वो भी आपको चार पाँच साल में देखने को मिल सकता है, मतलब ठीक है, बहुत अच्छे चलेगा, जब चलना शुरू होगा तो चलेगा और दो सौ वापस जा सकता है। अब मैं इसकी बात करूँ टारगेट की, तो टारगेट क्या होंगे, अगर तिरासी से चलता है तो तिरासी से पहला टारगेट आपको लेकर चलना है इसका तिरानवे का, और तिरानवे से लेकर चलना है आपको तो एक सौ सौ, एक सौ एक, एक सौ एक रुपये का, ठीक है। आप लॉन्ग टर्म बैठोगे तो मुझे लगता है ऑल टाइम हाई इसका जो 200 है वो भी आपको देखने को मिल सकता है, ठीक है। I hope आपको अच्छा लगा होगा नए स्टॉक की जानकारी पाके ऐसे और भी स्टॉक्स के लिए, Nifty BankNifty जानकारी के लिए, चार्ट पैटर्न के लिए चैनल बने रहे। धन्यवाद।